मेष राशि वाले, भगवान गणेश पर, गणपति पर पीले और नीले फूल चढ़ाइए। नीले ना भी मिले कोई बात नहीं, पीले चढ़ाइए। इससे धन हानि से बचाव होगा और खुशियां आएंगी जीवन में आपसे। वृष राशि, पान के पत्ते पर स्वास्तिक बनाकर, स्वास्तिक गणपति का साइन होता है, तो पान के पत्ते पर स्वास्तिक बनाकर गणपति जी को अर्पित कर दीजिए। किसी से भी बना दीजिए, चंदन से बना लीजिए। क्या होगा इससे? शत्रुओं का नाश होगा, सफाया होगा शत्रुओं का, गणपति रक्षा करेंगे आपकी। मिथुन राशि वाले, पानी में तिल मिलाकर गणेश जी पर चढ़ाकर उसको चंद्रमा को अर्घ्य दे दीजिए। इससे क्या होगा? मनोविकार दूर होंगे और जीवन से मानसिक समस्याएं खत्म होंगी। जल जो है वो चंद्रमा का प्रतीक है और तिल शनि का, तो गणपति हर लेंगे इन चीजों को। साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स सारी खत्म। कर्क राशि, क्या करें आप? गणेश जी पर चार लड्डू का भोग लगाकर गरीब बच्चों में दान दे दीजिए। चारों दिशाओं से रक्षा होगी और इससे क्या होगा? पारिवारिक सुख और शांति मिलेगी आपको। कारण चार लड्डू भाव नंबर चार का प्रतीक है, चौथे भाव के इफेक्ट्स अच्छे आएंगे आप पे। बात करते हैं सिंह राशि की। क्या करें आप? गणेश जी पर हल्दी से पीले किए हुए गोमती चक्र चढ़ाकर तिजोरी में रख लीजिए। गोमती चक्र बहुत स्पेसिफिक तंत्र की वस्तु है और हल्दी लगाकर गणपति पर चढ़ाकर तिजोरी में रख दीजिए। इससे क्या होगा? धन क्षेत्र में वृद्धि हो जाएगी, धन से खचा खच भरा रहेगा आपके तिजोरी का मुंह बंद भी नहीं होगी, इतना पैसा आएगा। बात करते हैं कन्या राशि की। क्या करें आप? मक्की के दाने गणेश जी पर चढ़ाकर रसोई घर में कहीं छुपा कर रख दीजिए। इससे क्या होगा? अन्न धन की कमी दूर होगी। अन्नपूर्णा स्वयं आपके घर में आकर विराजमान हो जाएंगी, कभी खाने पीने की चीजों की कमी नहीं होगी। तुला राशि, क्या करें आप? गौरी और गणेश जी पर तिलकुटा का भोग लगाकर बारह गरीब कन्याओं को बांट दीजिए। पुण्य का काम है ये। और इसके साथ साथ जितनी भी मनोकामना है, बारहवां भाव मनोकामनाओं का भी है, तो बारह लड्डू बांट दीजिए कन्याओं को, मनोकामनाएं पूरी होंगी, जितनी भी मनोकामनाएं। वृश्चिक राशि, क्या करें आप? संतान का नाम लेते हुए गुड़ तिल मिले जल से चंद्रमा को अर्घ्य दे दीजिए। इससे क्या होगा? संतान की रक्षा होगी। कोई भी अला बला कला आई हुई है संतान पे, सारी खत्म। हर लेंगे महादेव के शिखर, चंद्रदेव हर लेंगे। विशेष दिन है चंद्रमा की पूजा का भी। और क्या करें आप धनु राशि वालों, कपूर से तिल जलाकर गणेश जी पर धूप कीजिए, इससे दुर्भाग्य खत्म होगा। तिल किसका स्वामित्व करते हैं? शनि और राहु का। तिल जलेंगे सात ब सात के अंदर शनि राहु अपना इफेक्ट खत्म करेंगे और दुर्भाग्य दूर होगा, सौभाग्य ही सौभाग्य आएगा आपके जीवन में। मकर राशि, क्या करें आप? भगवान गणेश पर चढ़े चंदन से तिजोरी पर श्रीम लिख दीजिए। श्रीम स्वयं महालक्ष्मी का बीज है। क्या होगा? धंधे में मुनाफा होगा। लक्ष्मी और गणेश धन के द्वार खोलेंगे आपके लिए। कुंभ राशि, क्या करें आप? गणपति पर चढ़े तिल के लड्डू सफेद गाय को खिला दीजिए। इस दिन विशेष रूप से तिल और गुड़ के लड्डू ही प्रसाद रूप में बांटे भी जाते हैं और गाय को खिलाना तो सबसे बड़ा पुण्य है। क्या होगा इससे? दाम्पत्य तनाव दूर होंगे, प्रेम बढ़ेगा जीवन में, रोमांस बढ़ेगा जीवन में, रोमांच आएगा आपके जीवन में। मीन राशि, क्या करें आप? पीले कपड़े में बेल फल बांधकर गणपति पर चढ़ा दीजिए। सबसे ज्यादा अगर गणपति को कुछ प्रिय है तो दुर्वा और बेलपत्र और बेलफल, बेलफल जिसका जूस भी मार्केट में मिलता है, तो पीले कपड़े में बेलफल बांधिए और गणपति पर चढ़ा दीजिए। इससे love life की प्रॉब्लम्स स्वाहा और रोमांस आएगा जीवन में। अगर किसी को प्रपोज भी कर रहे हैं वहां भी success मिलेगी।